क्या आप भी उन लोगों में से हैं जिन्हें philosophical essays देख के डर लगता है या उसको समझने में दिक्कत होती है या वो क्या हैं, कैसे लिखे हैं, उसके बारे में बहुत सारे सवाल होते हैं, तो आप सही जगह पे हैं। मेरा नाम है संदीप सिंह और आज मैं आपको बताने वाला हूं philosophical essays कैसे डील करते हैं। और हम बैठे हैं जेएनयू में, तो मैं कुछ बातें आपको बताता हूं। philosophical essays देख के नहीं डरना होता, आपके पास ऑलरेडी बहुत नॉलेज होता है। अगर आप मेंस लिख रहे हैं तो आप ऑलरेडी ब्रिलियंट हैं, उस चीज़ को आप रिकॉग्नाइज कीजिए। philosophical essays लिखने के लिए कुछ चीज़ें हैं, कुछ थ्योरेटिकल चीज़ें आपको पता होना चाहिए जो आपके एथिक्स में भी काम आती हैं। उसके साथ साथ आपको कैसे उसको सिंपल लैंग्वेज में लिखना है ताकि जो फिलॉसफी नहीं भी समझता वो पढ़ पाए, वो भी कुछ तकनीकी और टेक्निकल चीज़ें होती हैं, वो सारी बातें आपको डिटेल से बताई जाएंगी इस वीडियो में। बने रहिए, देखते रहिए और आगे देखते हैं।
जानने की कोशिश करते हैं कि UPSC philosophical essays पूछता क्यों है या क्या इंटेंशन होता है UPSC का ये चीज़ें करने के पीछे या आ, ये इस तरह के टॉपिक देने के लिए। फिलॉसफी का मतलब है लव फॉर नॉलेज। तो जब भी philosophical essay UPSC देने की कोशिश करता है, वो देखना चाहता है कि आप जब ट्रबल में होते हैं, आपको थिंकिंग आपका देखना चाहता है, आप कितना डीप थिंक कर पाते हैं, कितनी चीज़ों को लिंक कर पाते हैं। और जो पहले टॉपिक वाले essays आते थे, फैक्चुअल essays आते थे, तो वो जीएस जैसे हो जाते थे, जहाँ पे आपको जो फैक्ट्स आते हैं आप जाके रिप्रोड्यूस कर देते हैं। तो उनका था कि कुछ वैसा हो जहाँ पे वहीं आप सोच के लिख पाएँ या वहीं दिमाग लगा के उस चीज़ को अपने हिसाब से ऑर्गेनाइज करके लिख पाएँ। ये एक वजह है उनका UPSC में इस तरह के ज़्यादा essays देने का। और सिर्फ फिलोसफिकल नहीं होते, वो एब्स्ट्रैक्ट होते हैं। एब्स्ट्रैक्ट मतलब है कि वो बहुत ज़्यादा ग्राउंडेड नहीं होते, बहुत एक स्पेसिफिक प्रॉब्लम पे फोकस नहीं होते। तो उन बातों को आपको ध्यान देना है कि आप कैसे कर सकते हैं, कैसे नहीं कर सकते। दो तीन बातें जो आपको याद रखनी है। पहला है कि आपको घबराना नहीं है जब भी इस तरह के टॉपिक आप देखने की कोशिश करें। सबसे इंपॉर्टेंट है आप उनको ध्यान से रीड कीजिए टॉपिक। जब आप तीन चार बार ध्यान से रीड करेंगे उसका एक मीनिंग निकलेगा। ज़्यादातर बड़े जो थिंकर्स होते हैं उनकी कोई ना कोई लाइन होती है जो एक पर्टिकुलर फिलोसफिकल स्कूल में ग्राउंडेड होती है, जो एक पर्टिकुलर तरह के थॉट को रिप्रेजेंट कर रही होती है। तो उन चीज़ों को समझ पाएंगे तब आप ज़्यादा बेहतर लिख पाएंगे। तो सबसे पहले अगर आपको फिलॉसफी को समझना है तो बहुत लोग के लिए है कि आप जीएस के लिए इतनी मेहनत करते हैं, जीएस के लिए चार चार किताबें पढ़ते हैं। तो अगर आपको लग रहा है कि philosophical essays जितने आ रहे हैं तो फिलॉसफी के लिए एक किताब आप पढ़ सकते हैं, इतना डिफिकल्ट नहीं है। तो जब हम हंड्रेड मार्क्स जीएस के लिए इतनी मेहनत कर सकते हैं तो एसे के लिए क्यों नहीं कर सकते? तो एक फिलॉसफी की कोई सिंपल किताब लेके आप फिलॉसफी के जो बड़े थिंकर्स हैं उनकी थिंकिंग पढ़ सकते हैं ताकि आप रिलेट कर पाएँ। तो आपको पहला काम करना है रीड करना है। जो फेमस टेक्स्ट है, प्राइमरी टेक्स्ट तो आप डिफिकल्ट होगा पढ़ना, लेकिन अगर आप प्लेटो के बारे में, कांट के बारे में, नीत्शे के बारे में और, और भी बहुत सारे थिंकर्स हैं जैसे जॉन रॉल्स के बारे में है या ग्रीक फिलोसफर्स हैं उनके बारे में है, अगर आप जानकारी हासिल कर लेंगे तो आपको बेहतर होगा। जैसे वाटर पे आया था कि एक ही रिवर में आप ट्वाइस नहीं जाते हैं, तो ये परमानेंस के बारे में बातें हैं कि कोई भी चीज़ परमानेंट नहीं है। अब ये ग्रीक फिलोसफी में बातें हो रही थी, तो आप उसको मॉडर्न टाइम से कैसे लिंक करेंगे? तो दो तीन बातें हैं। पहले तो आपको फिलोसफी वाली बात आनी चाहिए, दूसरा उसका लिंकेज आना चाहिए कि अगर ठीक है फिलोसफिकल पार्ट वीक है आपका तो आप उसको लिंक तो कर पाएँ किसी टॉपिक से।
तो एक तो आपको रीड करना है, दूसरा आपको स्टडी करना है जो इंटरप्रिटेशन है, जो फिलोसफिकल टेक्स्ट हैं, इनके जो बहुत लोगों ने लिखे हुए हैं, इन पे कमेंट्री लिखी हुई है, सारे फिलोसफर्स पे मिला के कुछ लोगों ने लिखा हुआ है, वो चीज़ें आप पढ़ सकते हैं। फिर आपको एक नोट्स बनाना है कि ये तो होना चाहिए कि जो की थेरीज हैं, जैसे मान लीजिए कि जस्टिस के ऊपर आपको एक अंडरस्टैंडिंग वाला नोट्स होना चाहिए, एथिक्स में भी काम आएगा, इक्वलिटी के ऊपर भी आपको पढ़ना चाहिए। तो ये सारी बातें जब आपको पता होगा, आपके पास नोट्स होगा, तो जब भी जस्टिस पे कोई बात आएगी आप वहां से कंटेंट लेके लिख सकते हैं। तो ये आपके लिए बहुत ही ऑर्गेनाइज तरीके से आसान हो जाएगा। तो आप नोट्स बनाइए जहां पे जो की फिलोसफिकल क्वेश्चंस हैं, life, justice, living your life, existentialism, इन सब चीज़ों पे आप पढ़ने की कोशिश कीजिए और उनको लिंक करने की कोशिश कीजिए। देखिए काम डिफिकल्ट है, लेकिन UPSC कर रहे हैं तो थोड़े डिफिकल्ट काम की आदत डालिए। आसान तरीके चुनेंगे तो फिर आपके ऐसे और जो एवरेज ऐसे बन के रह जाएंगे। अगर आपको वो लाइन क्रॉस करनी है तो आपको कुछ एक्स्ट्रा करना पड़ेगा, जो कि बहुत मुश्किल काम नहीं है। 200 पेज की किताब पढ़ना, उसमें से कुछ पॉइंट्स ट्रिक लेना, वो बहुत मुश्किल काम नहीं होना चाहिए कि UPSC की तैयारी करने वाले के लिए। फिर आ, कुछ और बातें आपको ध्यान रखनी है जब भी आप philosophical essays के बारे में बातें करते हैं तो फिलोसफिकल जो थिंकर्स होते हैं उनको डिफरेंट स्कूल में रखा जाता है। जैसे आप लिबरल स्कूल हो गया, नियो लिबरल हो गया, मार्क्सिस्ट हो गया, लिबर्टेरियन हो गया, इस तरह कुछ वर्ड्स होते हैं, फेमिनिस्ट हो गया। तो आपको पता हो अगर, जैसे मान लीजिए कि भारत में है तो अगर आपको राज्यों के बारे में पता है तो ज़्यादातर उनके फूड्स के बारे में पता होगा। सिमिलर अगर आपको थिंकर्स पता है तो उनका जो सोचने का तरीका है वो भी पता होगा, तो आसपास के थिंकर आपको पता हो जाएंगे। तो आपको लिंक करना है, तो आप फिलोसफिकल स्कूल्स को अंडरस्टैंड करें, जो ओरिजिन और इवोल्यूशन है स्कूल्स का, जैसे आइडियलिज्म क्या है, नेचुरलिज्म क्या है, निहिलिज्म क्या है, एग्जिस्टेंशियलिज्म क्या है, इनके बारे में पढ़ेंगे। फिर अगर इन पे कोई ऐसे आता है तो आप उसको लॉजिकल, कौन उनको क्रिटिक करता है, कौन उनके अगेंस्ट देता है, वो सारी बातें आपको पता होंगी। फिर आपको अंडरस्टैंड करना है की प्रिंसिपल, थिंकर्स और उनको एसोसिएट जो हैं ईच स्कूल के साथ, उनके बारे में जानकारी रखनी है। फिर आपको ट्रेस करना है डेवलपमेंट, चाहे ग्रीक फिलोसफी का है, चाहे साइंटिफिक पैराडाइम का है। तो ये ओवरऑल आपकी फिलोसफी की ट्रेनिंग है जो कि आपको एसे में काम आएगी, लेकिन आपको उतना डीप नहीं जाना है, आपको उतना जाना है जहां पे आप उसको इस्तेमाल कर पाएं। फिर जब भी आप ये सारी बातें रख लेंगे, आपने पढ़ाई कर ली, आपने रीड कर लिया थिंकर को, आप फिलोसफिकल स्कूल समझ गए, अब आपको फिलोसफिकल कॉन्सेप्ट को अंडरस्टैंड करना है। तो सबसे पहले आपको कॉन्सेप्ट लेने हैं, जैसे ट्रूथ का ले लिया आपने, पावर का ले लिया, जस्टिस का ले लिया, फ्रीडम का ले लिया, बहुत इंपॉर्टेंट है। ट्रूथ पे हमेशा आता है, पावर पे आता है, फ्रीडम पे आता है, जस्टिस पे आता है। तो इन सब चीज़ों की थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग आपको होनी चाहिए। जस्टिस होता क्या है, कैसे उसको डिफाइन करते हैं, क्या इक्वलिटी ही जस्टिस है, ये जस्टिस कुछ और है, ये सारी बातें, जैसे राइट्स क्या है, तो उस तरह से आपको सोचना है। फिर आपको इसको ब्रेक डाउन करना है कि इसका मीनिंग क्या है, हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट कौन सा है जब ये डेवलप हुआ है, अल्टरनेट पर्सपेक्टिव कौन सा है इसका। अब इसको देखते हैं कि मीनिंग आपको पता होनी चाहिए। मीनिंग आपको पता होगी तो आप शुरू वाले जो पैराग्राफ्स होते हैं जब आप डिफाइन कर रहे होते हैं, एक्सप्लेन कर रहे होते हैं, वो इंपॉर्टेंट। हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट, इक्वलिटी कब प्राइम वैल्यू बना, लिबर्टी कब इंपॉर्टेंट बना, या नेशनलिज्म कब निकल के आया, ये सारी बातें अगर आप समझेंगे तब आप बेहतर तरीके से कैसे लिख पाएंगे। फिर आपको एनालाइज भी करना है कि ट्रुथ का क्या मतलब होता है, रियलिटी से ट्रुथ कितना रिलेटेड है, या जो हम चीज़ें देख रहे हैं पोस्ट ट्रुथ एज क्या है। तो की वर्ड्स आपको समझने हैं, उनको लिंक करना है, उनको जानना है, तब आप philosophical essays में ज़्यादा बेहतर तरीके से लिख पाएंगे। अब एक बार आप रीड कर लिए, समझ गए, एनालाइज कर लिया, तब लास्ट लेवल पे आता है कि आप कैसे उन टॉपिक्स को कनेक्ट करते हैं रियल वर्ल्ड से। अब सपोज कीजिए इनइक्वलिटी पे कोई बात आती है, ऐसे आता है। अब आपने इनइक्वलिटी के ऊपर रूसो को पढ़ लिया, प्लेटो को पढ़ लिया, इन सारे थिंकर्स को पढ़ लिया, लिखने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आप रियल वर्ल्ड से नहीं जोड़ पा रहे हैं। तो रियल वर्ल्ड में जो एथिकल साइड है इनका, जैसे मेडिकल एथिक्स है या सिंपल एथिक्स है, इनइक्वलिटी को आप किन से जोड़ेंगे, जो राइजिंग इनइक्वलिटी है, थॉमस पिकेटी की किताब है, उस तरह की चीज़ों से आपको जोड़ना है। तो आपको फिलॉसफी को जोड़ना है जो मॉडर्न टाइम है उससे। तो दोनों के बीच में जो लिंकेज होंगे वो इंपॉर्टेंट होंगे। और जब भी लिंकेज आप दिखाने की कोशिश कीजिए, एक लिंकेज आप वर्ड से दिखाइए, दूसरा लिंकेज आप इंडियन से सिचुएशन से दिखाइए। तो दोनों तरह के एग्जाम्पल्स आपके पास होने चाहिए ताकि उनको लगे। और कोई भी बात जब आप एग्जाम्पल के तौर पे दे पाते हैं, कनेक्ट कर पाते हैं, तभी सामने वाले को पता लगता है कि आपके पास वो ट्रू नॉलेज है। अगर आप उसको कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं, बहुत तरीके से उसको रिलेट नहीं कर पा रहे हैं, तब वो सही नॉलेज नहीं माना जाएगा। तो रिलेशन भी इंपॉर्टेंट है जो आपको याद रखना है। अब ये सब बातें आपने कर ली हैं, सब कुछ आप कनेक्ट कर पा रहे हैं, आपको फिर बैलेंस करना है कि आप जो मल्टीफेसेट उस आर्ग्यूमेंट है उसके आसपास फिलोसफिकल टॉपिक है, मतलब सिर्फ एक डायरेक्शन से नहीं देखना कि जो लिखा है उसी का सपोर्ट करना है, उसका काउंटर साइड भी देखना है, उसका अदर साइड भी देखना है। फिर आपको डिस्कस करना है दोनों साइड और अवॉइड करें बहुत ही डॉगमेटिक एडहेरेंस की कोई बात लिख दी गई कि unexamined life is not worth living, ये सोक्रेटिस का स्टेटमेंट है। अब जरूरी नहीं कि आप इस चीज़ से कंप्लीटली एग्री करें, उसी के सपोर्ट में पूरे टाइम लिखते रहें। आप उसके अगेंस्ट भी लिख सकते हैं, आप उसके अलग अलग काउंटर्स पॉइंट लिख सकते हैं, फिर आप एक्सप्लेन कर सकते हैं, रियल वर्ड से आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये तो बातें हैं philosophical essays के बारे में। और लास्ट में आपको फिर प्रैक्टिस करनी है। अगर आप प्रैक्टिस करके लिखने की कोशिश करते हैं तो बेहतर है, और फिर आप फीडबैक लीजिए टीचर्स से, फिर उसको इंप्रूव कीजिए। ये तो पूरा का पूरा प्रोसेस है philosophical essays कैसे तैयार करते हैं, उसके बारे में कैसे बेहतर तरीके से लिखा जा सकता है। तो 10 मिनट में हमने बताने की कोशिश करी philosophical essays के बारे में, क्यों पूछे जाते हैं, क्या बेसिक्स आपको याद रखने हैं, कैसे लिखना है, कैसे प्रैक्टिस करनी है। तो दोस्तों मैं हूं संदीप सिंह और लगातार आपके लिए ऐसे ही वीडियोस आते रहेंगे, देखते रहिए और जो जो विषय आपको चाहिए उस पर आप लिखने की कोशिश कीजिए, कमेंट कीजिए, बताइए, शेयर कीजिए और जितना आप प्रमोट कर सकते हैं प्रमोट कीजिए। लगातार ऐसे ही वीडियोज मिलते रहेंगे। इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।